हेलो स्वेंस प्लैट्फोर्म में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे चैप्टर वन केमिकल रियक्शन एंड इक्वेशन तो केमिकल रियक्शन एक्वेशन चैप्टर को समझने के लिए में क्लास 9 ते पड़ा टॉपिक याद होना चाहिए जो टॉपिक का नाम था फिजि और अगर कभी चैंज हो रहा है तो उसमें न्यू प्रोडक्स होते हैं दूसरी यह कि इसे रिवर्स किया जा सकता है और चैंज आपका इसली रिवर्सिवल नहीं होता है उसके लिए आपको बहुत सारे कैमिकल मैथर्ड्स डिस्टिलेशन वगेरा प्रोसेस लगते हैं इसक प्रोसे कर सकते हो दूसरी चीज़ क्या है इनके अग्जामपल मैटिंग ऑफ आइस इजाममपल ओफ फिजिकल चेंज अगर कहीं आइस की मैल्ट हो रहा है तो मैल हो रही है एक स्टेट से दूसरे से चरह से जा रही है जा रही है यहांनि पहले सॉलिड थी फिर जो है वापस से अगर हम रखेंगे उसको फ्रीज करेंगे तो फिर से क्या बन जाएगा आइस बन जाएगा तो यह प्रोसेस रिवर्सिबल भी है और इसमें कोई नहीं नहीं हुए तो दोनों प्रॉपर्टी पाए जारी इसका मतलब मैंटिंग आइस किसका एक्जामपल वह कापी दोवा निकल रहा होता है उसमें से स्मॉक कापी आती है आपकी जो राक बचती है एश बचती है उसमें आपने देखा कि इस चेंज में नए प्रॉडट्ट्ट पॉप हुए जो कि एश है या स्मॉक है ठीक है और इस प्रोसेस को आप डिवर्स नहीं कर सकते एक तो इसलिए प्रोसेस किया हुआ खैमिकल चेंज हुआ अभी रहा है बदलाव हो रहा है तो आपके प्रॉसेस क्या है इसको हमने के नाम से भी जाना जाता है तो chemical reaction देखते हैं क्या होता है उसकी definition यह the process in which substance with new properties are formed from one or more substance is called chemical reaction तो कोई भी process जिसमें आपका जो substance है वो involved है कोई एक substance हो सकता है एक से जादा substance हो हो जो form react करते हैं तो react करने के बाद आपको नए products form कर रहे हैं उन products की जो property होगी या उन substance की जो property होगी वो उसकी property reactant से अलग होगी तो chemical reaction के जो आपकी एक्जामपल्स है वो होगे direction of food जो आपकी बॉड़ी में होता है तो यह chemical reaction है respiration जो आप सांस लेते हो oxygen को इन्हेल करते हो और co2 को एक्जेल करते हो तो यह भी किसका example है chemical reaction का formation of curd जो कर्ण का formation होता है जब आप दही जमाते हो तो भी इसका example है chemical reaction का छौतने मेंगनेशयम रिबन मैंगनेशयम रिबन में मिल जाएगा मेंगनेशयम में रिबन होता है इसे इक है और बन करते हैं तो एक है ठीक आगे कर सकते हैं इन में जो प्रोडक्स फॉर्म होते हैं अब देख लेते हैं अगे चैनल एक्वेशन क्या होती है अब ने कैमिकल एक्वेशन समझ ले क्या होता है चैनल एक्वेशन क्या होती है चैनल एक्वेशन जो आपकी चैनल एक्वेशन होती है उसको हम चैनल एक्वेशन के से मिक्ट से मरसद सकते हैं आगर मिसके मिसी करना चाहते हैं तो हमें इक सब्सक्राइब लगती एक उसी सम्प्रेजिन दॉप क्या बनाते हैं कि इस तरह साब रिप्रेजेंट करते हैं किसी भी कैमिकल येक्षिन को यहां पर हमने कौन जी कैमिकल येक्षिन के रिप्रेजेंट करेंगे सब्सक्राइब मने के लिए आपको सब्सक्राइब करें अपस में होसी को बनाएंगे ये स्टेट में आपने लिए लिए यह वो जानने के लिए आक वने में देखना होता है कि कौन सी स्टेट लिखी गई है ठीक है स्टेट आपने पढ़ रहा है तो अगर एक लिखा है तो कैसे स्टेट में और अगर वह सब्सक्राइब ना होकर पानी में गोल के रियक्ष्ण होई है तो यह किस कंडिशन होआ है हीट की वह नहीं है तो ट्राइंगल का वह हीट को द्रिवर्जिंट करता है अब अब ापकी एक्वेशन में आप को दो है देखते हो लैफ्ठ हैंड और राइट हैंसंड प्तु किसी प्रिङ्टर्हें नहींद बनती है हैं जो सब्तेंस आपके रियक्टने के बाद नए बने उनको बोलते हैं products अब जो reactants होते हैं यह सब्त है इनकी definition अगर पूछी रहे सकते sometimes that take part in chemical reaction किसी भी reaction में 另外 계 constructing कर रहे हैं ऊनको बोलेंगगे reactants जाने कि आह icons to react इसलिए इनका नाम है reactants, वो substance that are formed in chemical reaction, तो किसी भी chemical reaction में है, जो substance form हुए है, उनको आप बोलोगे products, यह आपके किसी भी chemical reaction ने बार देख फॉर्म होते हैं, इनकी properties reactants से अलग होती है, या इनकी properties काफी नहीं होती है, इसलिए यह जो है आपके reactants से अलग होते हैं, इसलिए क्या-क्या उसे characteristics है तो chemical reaction जब भी हो रही है तो वहाँ पर पाफ चीज़े होना पाफ चीज़े हो सकती है पहली चीज़ क्या है कि चेंज इन कलर कोई भी अगर reaction हो यह आपको identify करना है तो वहाँ पर चेंज इन कलर हो सकता है यसे कि आप एक्जामपल लिख सकते हो तो उसमें क आपको क्या होगे देखो यह कॉपर सल्पेट का सोलूशन अवेल होता है वह बुलू कलर का होता है तो अगर आएरन की आप reaction करते हो कॉपर सल्पेट के साथ इसे मिक्स करते हो required quantity में तो क्या फोम होता है फे-स फोफोर यहांदि कि फैरस सल्पेट और कॉपर आपका अलग ह से पहले वह ता ब्लू और बाद में प्रोडर क्या हो गया ग्रीन हो गया तो इसका मतलब आप देखो कि हाँ पर आएरन सल्पेट कॉम हो चुका है तो यह एक इंडिकेशन है प्रॉपर्टी है कि इसकी chemical reaction की दूसरा जो आप देखते हो इसका चेरेक्टरिस्टिक होई है च यानि कि वाटर मन गया इन लिक्विड फॉर्म में है यानि कि हाइड्रोजन हमारी गैसे स्टेट लिक्विड स्टेट में जा रही है तो यह क्या हो रहा है चेंजिन स्टेट हो रहा है अब यहां पर टेंपरेचर में चेंज आएगा तो क्या पर हीट्रीज हो रही है तो उसका टेंपरिचर कम होगा इस प्रोड़क्ट यहां पर हीट्रिज कि प्रोड़क्ट के साथ जो टेंपरेचर होगा वो वो कम होगा आज कंपर टू रियक्टें ठेंट्य है तो यह चेंजिंघ हम घ्रिक्रेचर में तो यह चोंट-अपिएघ्स की फॉर्फ प्रोपर्टी है क्या िवालूशन और गास वहां पर क्या बन गया जींग सल्पेड के सॉलेट कॉँछ हो गई इवाल्व हो गई कोई भी वालुशन आपको दिखाना तो आप ऐसे दिखाते हो अपर कि तरह लगाकर यानिकि जो एसा हो हवा में पॉप सांड के साथ रिलीज हो गई तो इवालुशन ऑफ गया सब्सक्राइब किसकी प्रॉपर्टी और रियक्शन प्रॉपर्टी यह है और काक्राइब कोई गता है जो आपका वाइट गलर का प्रेसिपिट्टेट बनता यह जो तो आपका जो आपका रियक्शन होता है उसमें भूलता नहीं होता है आपको अलग से तरह पड़ावा दिखाई देता है इसको प्रेसिपिटेट गोलते हैं तो आगे देखते हैं नेक्स पर क्या होती है सबसे पहले देख लेते हैं chemical equation को दो पार्ट हमने डिवाइड किया है पहला तो इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे वर्ड एक्वेशन की हल्प से या सिम्बॉलिक एक्वेशन की हल्प से वर्ड एक्वेशन क्या कहती है वर्ड एक्वेशन में आप क्या करते हो तो भी आपका element हो गया या कोई भी chemical formula हो गया उसका पूरा नाम लिख होगे जैसे कि आपने लिखा जिंक का symbol ना लिखकर पूरा वर्ड यानि कि उसका पूरा नाम लिख होगे जैसे कि जिंक हो गया प्लस sulfuric acid हो गया तो दोनों ने आगे हमने देगा symbolic equation में क्या है कि हम इनके नाम यूज करने की बजाए इनके सिंबल्स करेंगे जिंक को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं इसी तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं अब इधर की तरफ आपकी रियक्टेंट्स होते हैं तो जैडन प्लस एस टू एस ओको यह आपने देख रहें कि सिंबलिक एक्वेशन में जगें भी कम लग रही है और इसी लियम रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं चीजों को इसमें इतने सारी जगें घेर रहा था वर्ड एक्वेशन में और सिंबॉलिक में बहुत कम जगें यह कर रहा है अब सिंबॉलिक वीशन दो तरीके से हो सकती है पहला तो यहां बैलैंस दूसरा अब अब बैलैंस ठीकुईशन क्या होती है बैलैंस ऑब होती है जहां पर नंबर और इंटम्स अपर अ ट्रृहिट्ट साइट पर से हों यानि कि यार्ज्व पर अबर एक्वेशन अगर आपका पर है तो ही हाईड्रोजन आपका और आप फोना चाहिए तो इसको बोलेंगे बैलन्स अपर है और यह दर है ऊक्षिएं के दो एक्वेशन के यहां पर है और ऑक्षिएन के यहां पर भी दो एक्वेशन क्या होती है जो ऐसे दिखी रहाँ इस इक्वेशन भी बोलते हैं इसमें क्या देखते हैं कि लिएक्वेशन के यहां पर एक्वेशन है यानि कि यह नहीं है बैलस्ट के देख सकते हो एक केमिकल इक्वेशन in which number of atoms of each elements on reactant side is equal to that of product side यानि कि जो chemical equation है उसके number of atoms of each element हर element की number of atoms जो reactant side पर होंगे यानि LHS पर होंगे वो equal to होने चाहिए to that of product side इतने हापर elements होंगे atoms की उतने elements यहाँ पर होने चाहिए atoms के दूसरी चीज़ क्या है कोई में equation balance हम क्यों करते है equation balance करना इसलिए जरूरी है क्योंकि यह फॉलो करता है क्या लॉप conservation of mass क्या होता है कि mass can neither be created nor be destroyed chemical equation तो किसी भी chemical reaction reaction में मास को ना तो create कह रहा सकता है ना ही मास को destroy कह रहाता है उसे सिर्फ आप एक चीज़ से दूसी चीज़ में लॉप conservation of mass को फॉलो करने के लिए balance करते हैं कि इसे कह सकते हो यहां पर सब्सक्राइब करने की कोशिश करते हैं तो इसकर पहले स्टैप होता है आप एक्वेशन देख सकते हैं एक प्लस ह्टू वह आप मतलब यह जो इसको आपको बैलेंस करना है तो आप पहले एक टेबल बना ले इसमाप सब्सक्राइब करने से पहले सब्सक्राइब करने से पहले सबसे पहले आप जो है इक्वेशन को लिख लें कि अग्याइब करना है इस एक्वेशन के आज पास आपको बॉक्स बना देना है हर जो आपके क्रेमिकल पॉर्मुले यह एलिमेंट्स हैं इस तरह साब बॉक्स बना सकते हैं इस बॉक्स को मतलब है कि जब भी आप इस चीज़ को बैलेंस कर रहे हो तो आपको जो अंदर के एलिमेंट्स हैं इनमें कोई बद्रावनी करना है यह फिक्स हैं अगर आप इनमें चेंज कर दोगे तो आपका जो प्रोड़क्त है यह सब्सक्राइब हमने देखा कि कैमिकल एक्वेशन में यह यह रिक्ते हैं अगर आप बैलेंस करते हैं अंदर कोई करते हो वह सब्सक्राइब करते हैं एद्धा रहे हैं तो जो भी करते हैं इनके करते हैं और हमने देखा कि यहां पर ऑक्षिजन को यहां जरी माइनस वन दो आप्सका रहा है लेकिन जब लिए पर लिखेंगे तो फोर सब्सक्राइब करेंगे तो इसके अंदर हम कोई चेंड नहीं करते हैं प्रेजाब लगए आपका वाटर का फॉर्मुला है अगर सब्सक्राइब करेंगे तो इसलिए हम यहां पर अंदर चेंड नहीं कर सकते हैं उस पूरे सब्सक्राइब कर सकते हैं अब यहां हमने देखा कि ऑप्सिन को बैलेंस करने के लिए हमने फोर से पूरे मॉलेकुल को मेंटि प्लाइगा निकि फोर ताइमस हम ने लिया तो यह कितना होगा आपका यहां पर हैं टेवल को ठीक करते हैं आया ने कितना यहां पर वन है इधर थ्री है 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 और एज़र तो आपने कोई चेंज किया नहीं था तो अगर आप देखते हैं कि तरह तो हाइड्रोजन की आटम्स कितने हो गए यहां पर आप देखा कि यहां पर ऑक्सिएन तो बैलेंस हो गया है आपका इपने की बैलेंस करेंगे तो उसके लिए नहीं कर सकते हैं तो हमें क्या करना होगा प्रॉडक्क की तरफ जाना होगा देखते हो तो पूरे मोलेकुल कम पूर से मिल्टिप्लाइब करेंगे तो हमने देखा कि आपका इस तरह से आपका हाइडोजन बैलंस हो गया आपका लास्ट बचा आयरन को बैलेंस करते हैं पहले से अलड़ी बहुत जादा एक ही आटम है तो इसको इक्वल करने के दिसे कर देंगे करेंगे अब हम अगर अपनी को देखते हैं तो हमें जो है इधर कितने हैं तो इस तरह आपकी वेशन हो चुकी है अगर अगर्ण को प्रेक्टिस करने तो प्रेक्टिस के लिए इंस कर सकते हैं और अपने आंसर को चाहेते हो चोड़ सकते हैं तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नहीं टॉपिक के साथ